तो हेलो दोस्तों, whatsapp की home screen par आप apna photo kaise laga sakte हो उसी के बारे में मैं आपको आज की इस video में बताने वाला हूं। दोस्तों आप देख सकते हो मैंने अपने whatsapp की home screen par apna photo लगा रखा है। अब जब भी मैं अपने whatsapp को ओपन करता हूं या किसी से चैट करता हूं तो ये फ़ोटो वहां पर दिखाई देता है। तो आप लोग भी अपनी whatsapp पर apna photo लगा सकते हो। बस आप वीडियो को एंड तक देखते रहना, साथ ही वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो चलिए दोस्तों whatsapp पर apna photo सेट करना सीखते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपनी whatsapp को ओपन कर लेना है। जैसे ही whatsapp को ओपन करोगे तो आप देख सकते हो मेरी whatsapp पर अभी कोई भी फ़ोटो नहीं लगा है। अब आपको ऊपर थ्री डॉट का ऑप्शन दिखेगा, इस पर ओके करना है। सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा, इस पर ओके करना है। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा चैट का, इस पर ओके कर देना है। जैसे इस पर ओके करोगे थीम का ऑप्शन दिखेगा, इस पर ओके कर देना है। अब यहाँ पे आपको थर्ड नंबर पे डार्क का ऑप्शन दिखेगा, इसको सेलेक्ट कर लेना है और ओके कर देना है। इतना सब करने के बाद आपको यहाँ पे बैक आ जाना है। अब आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है। जैसे आप प्ले स्टोर को ओपन करोगे सर्च वाले ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है designer tool, ये आपको सर्च कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप ये सर्च करोगे पहले नंबर पे ये वाली एप्लीकेशन आ जाएगी। पाँच मिलियन प्लस लोगों ने इसको डाउनलोड कर रखा है। इस एप्लीकेशन का जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, डायरेक्ट वहां से इंस्टॉल कर सकते हो। जैसे आप इसको इंस्टॉल कर लोगे उसके बाद में आपको इसको ओपन करना है। तो जैसे दोस्तों आप इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे यह एप्लीकेशन कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगी। होम पेज यहाँ पे आपको नजर आएगा। अब थर्ड नंबर पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा, मॉकअप ओवरले का ऑप्शन दिखेगा, इस पे ओके कर देना है। जैसे इस पे ओके करोगे यहाँ पे आपको एक प्लस का आइकॉन दिखेगा, इस पे ओके करना है। उसके बाद में आपको अलो ऑल के ऑप्शन पे ओके कर देना है। जैसे ही अलो ऑल के ऑप्शन पे ओके करोगे दोस्तों डायरेक्ट आप अपने मोबाइल फ़ोन की गैलरी में चले जाओगे। अब आप जिस फोटो को अपने whatsapp पे लगाना चाहते हो उस फोटो को आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं ये वाली फ़ोटो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में मॉकअप ओवरले का ऑप्शन दिखेगा, इसको दोस्तों यहाँ पे आपको इनेबल कर देना है। उसके बाद में आपको अलो के ऑप्शन पे ओके करना है। जैसे अलो के ऑप्शन पे ओके करोगे तो यहाँ पे देखिए दोस्तों ये परमिशन मांगेगा, आपको यहाँ पे इसको अलो कर देना है। तो हम इसको यहाँ पे अलो कर देते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों इस वाले एप्लीकेशन को यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में आपको यहाँ पे इसको अलाउ कर देना है और यहाँ पे आपको बैक आ जाना है। जैसे ही दोस्तों आप बैक आओगे तो देखिए दोस्तों अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा नीचे सेटिंग का, इस सेटिंग के ऑप्शन पे ओके करना है। आप देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, आप अपनी फ़ोटो को लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट कर सकते हो, ऊपर नीचे कर सकते हो। जैसे कि कुछ इस तरह से आप इसको यहाँ पे एडजस्ट करोगे तो आपकी फ़ोटो कुछ इस तरह से दोस्तों यहाँ पे लेफ्ट और राइट हो जाएगी। और जो सेकंड वाला ऑप्शन है इससे ऊपर नीचे हो जाएगी। और जो यहाँ पे फर्स्ट वाला ऑप्शन है इससे आप अपनी ब्राइटनेस बढ़ा सकते हो फोटो की। तो मैं यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, एटी कर देता हूँ। उसके बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना है। आपकी जो फोटो है आपके व्हाट्सएप पे यहाँ पे सेट हो चुकी है। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, आप इन सेटिंग को यहाँ पे कर लेना। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो चलिए मैं अपने व्हाट्सएप को यहाँ पे ओपन करता हूँ। जैसे कि दोस्तों मैंने यहाँ पे अपनी व्हाट्सएप को ओपन कर लिया है तो दोस्तों आप देख सकते हो मेरी व्हाट्सएप पे दोस्तों यहाँ पे आपको ये फ़ोटो दिख रही है। ये फ़ोटो दोस्तों मैंने यहाँ पे सेट कर दिया है, पहले यहाँ पे कोई भी फ़ोटो नहीं थी। अब आप जिसकी भी यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे आप चैट को यहाँ पे ओपन करोगे तो दोस्तों वहाँ पे आपको ये फ़ोटो दिखेगी। जैसे कि मैं यहाँ पे किसी को ओपन कर लेता हूँ, जैसे कि इस वाली चैट को मैंने यहाँ पे ओपन कर लिया तो दोस्तों आप देख सकते हो इसमें मेरी फ़ोटो यहाँ पे पीछे फ़ोटो दिख रही है आपको। तो इस तरह से दोस्तों आप भी अपने व्हाट्सएप पर अपनी फ़ोटो को सिलेक्ट कर सकते हो बहुत ही आसान तरीके से। आपको इस वाली एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है और यहाँ पे अपनी फ़ोटो को अपलोड कर देना है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ यह वीडियो देखने के बाद अब आप भी अपनी फ़ोटो को व्हाट्सएप पे लगाना सीख गए होंगे। किसी भी फ़ोटो को यहाँ पे आप लगा सकते हो। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो मिलते हैं दोस्तों एक ऐसी अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तो वीडियो पर बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।